ये सबको पता है कि प्रधानमंत्री आके वहां पे नौटंकी करेंगे, ये सबको पता है प्रधानमंत्री आके वहां जुमले बोलेंगे, झूठ बोलेंगे, और इसीलिए प्रधानमंत्री डर रहे हैं क्योंकि जब देश के सामने आएंगे तो जुमले नहीं, विपक्ष उनको नाको चने चबवाएगा। असल में मोदी जी जानते हैं कि इंडिया से तो कभी कोई जीत पाया ही नहीं है, इंडिया कभी हारता नहीं है, और नरेंद्र मोदी क्या उनकी सारी ताकत जुट जाए इंडिया को हरा नहीं सकती। ये बौखलाहट है, ये घबराहट है। प्रधानमंत्री घबरा गए, पैरों के तले से जमीन खिसक गई है। मणिपुर में पूरी तरह से ध्वस्त है और आप मणिपुर और बाकी जगहों का एक स्वर में नाम लीजिएगा। ये दिखाता है आपकी बेहयाई, ये दिखाता है आपका डर। इस देश का प्रधानमंत्री अमेरिकी संसद में संबोधन करने के लिए मतलब कुलाचे मारता है, सारी भक्त मंडली पगला जाती है कि अरे भैया मोदी जी अमेरिकी संसद में, और अपनी संसद में बोलने के लिए मोदी जी भागे भागे फिर रहे हैं। कभी राजनाथ जी शील्ड बनते हैं, कभी अमित शाह शील्ड बनते हैं। प्रधानमंत्री इंडिया से डर गए, प्रधानमंत्री इस देश से डर गए, लेकिन ये डर अच्छा है, ये खौफ अच्छा है। प्रधानमंत्री डर गए हैं कि जिन लोगों को साढ़े नौ साल से जुमले पर जुमले दे रहे थे, आज वो लोग पूछ रहे हैं जुमले बंद कीजिए, काम की बात कीजिए। प्रधानमंत्री नहीं बोलेंगे, लेकिन रक्षा मंत्री कहेंगे बहस कर लो, गृह मंत्री कहेंगे बहस कर लो। अरे भाई आप कौन? आप इस देश के चुने हुए प्रधानमंत्री हैं, आपके नाम पर वोट दिया था इस जनता ने। आज तो देश का ऐसा प्रधानमंत्री है जो हमसे लड़ते लड़ते, हमको कोसते कोसते इंडिया से लड़ाई पर उतर आया है। जिससे आप सबसे ज्यादा डरते हैं, जिससे आपकी रूह कांप जाती है, वो राहुल गांधी सदन में नहीं है अभी। आपने षड्यंत्र रच के उनको सदन के बाहर कर दिया। ये अलग बात है कि वो सदन के बाहर भी आपकी नींद उड़ा के उन्होंने रखी हुई है। इस देश का एक डिस्क्वालिफाइड एमपी मणिपुर जाकर दोनों समुदायों से मिलकर शांति की अपील कर सकता है, उनके आंसू पोंछ सकता है, उनको गले लगा सकता है, लेकिन इस देश के प्रधानमंत्री के पास कहां वक्त है।
नमस्कार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संसद में मणिपुर पर कुछ बोलना नहीं चाह रहे, आखिर क्यों? इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ shupriya shrinate जी हैं। सुप्रिया जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। नरेंद्र मोदी जी संसद में कुछ बोल नहीं रहे हैं, वैसे तो बहुत बोलते हैं, आप एक काम क्यों नहीं करते हैं, आप लोग संसद में रैलियों वाला मंच और दो तीन टीपियां लगवा दीजिए, हो सकता है प्रधानमंत्री कुछ बोल ही दे।
जी हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि हंसी मजाक में ये कही हुई बात शायद सच है कि प्रधानमंत्री का अगर टेलीप्रॉम्प्टर लग जाता और दो चार लोग वहां पे खड़े होके मोदी मोदी करते तो शायद वो बोलने लगते। लेकिन मुझे लगता है कि उपहास से ज्यादा ये गंभीर विषय है, और विषय इसलिए गंभीर है प्रज्ञा जी क्योंकि तीन महीने से इस देश के एक हिस्से में आग लगी हुई है, इस देश का एक हिस्सा जल रहा है। प्रधानमंत्री के पास इंटेल है, पुलिस है, तंत्र है, सब कुछ है, वो जानते हैं एग्जैक्टली क्या हो रहा है, उनके पास सारी जानकारी है, उनके गृह मंत्री के पास सारी जानकारी है, वो चुप रहते हैं।
हम्म।
तीन महीने से चुप है प्रधानमंत्री, छत्तीस सेकंड उनको मजबूरन बोलना पड़ता है जब भयावह वीडियो आ जाता है, और उस पर भी वो घिनौनी बात कहकर आगे बढ़ जाते हैं।
मेरा अपना मानना है कि देश में नेता सदन प्रधानमंत्री है और उनको मणिपुर पर बोलना ही पड़ेगा। और क्योंकि वो नहीं बोलना चाहते थे तो हमारे पास अब कोई चारा नहीं था अविश्वास प्रस्ताव लाने का। ये आंकड़ों की बात नहीं है, ये बात है प्रधानमंत्री को बाध्य करने की, इस देश के लिए चुने हुए प्रधानमंत्री को मणिपुर पर दो शब्द बुलवाने की।
हम्म। सुप्रिया जी, अविश्वास प्रस्ताव लाकर क्या विपक्ष नरेंद्र मोदी को बोलने पर मजबूर कर सकता है क्या?
मतलब और कोई चारा नहीं था, हमने हर चीज करके देख ली, हमने प्रदर्शन किया, हमने उनसे आग्रह किया, सदन का सदन सत्तारूढ़ दल सदन को स्थगित करने की कोशिश करता रहा लगातार, वही उन्हीं की वजह से सदन स्थगित था।
हम्म।
जो मणिपुर पे बुलवाने को कहते हैं उनको आप पूरे पूरे सत्र के लिए निकाल बाहर फेंकते हैं। इस तरह की तानाशाही, रात को ग्यारह ग्यारह साढ़े साढ़े के ग्यारह बजे तक हमारे विधा हमारे जो सांसद हैं विपक्षी दलों के, वो गांधी प्रतिमा के नीचे बैठकर अनशन कर रहे हैं।
हम्म।
हमने सब कुछ कर कर देख लिया, हमने कहा रूल 267 के अंतर्गत चर्चा करिए, सबको टाइम मिले, सारा बिजनेस सस्पेंड हो, इससे ज्वलंत कोई मुद्दा नहीं है। प्रधानमंत्री नहीं बोलना चाह रहे थे, नहीं बोल रहे थे।
तो अगर वो तब भी नहीं बोले तब क्या करेंगे?
गृह नहीं बोलना पड़ेगा ना, अविश्वास प्रस्ताव पर तो प्रधानमंत्री को बोलना पड़ेगा ही।
हम्म।
ये आंकड़ों की लड़ाई नहीं है। कुछ लोग कह रहे हैं आपके पास नंबर्स नहीं है, क्यों ला रहे हैं? ये आंकड़ों की लड़ाई नहीं है, ये इस देश की आत्मा की लड़ाई है और ये बाध्य करेगी प्रधानमंत्री को बोलने के लिए। मैं 20 सेकंड में आपके सामने एक बात रखना चाहती हूँ। प्रधानमंत्री नहीं बोलेंगे, लेकिन रक्षा मंत्री कहेंगे बहस कर लो, गृह मंत्री कहेंगे बहस कर लो। अरे भाई आप कौन? आप इस देश के चुने हुए प्रधानमंत्री हैं, आपके नाम पर वोट दिया था इस जनता ने, आपको प्रधानमंत्री बनाने के लिए दिया था। और गृह मंत्री तो किस मुंह से कहते हैं चर्चा कर लीजिए? गृह मंत्री कहते हैं चर्चा कर लीजिए। गृह मंत्री तो चार दिन वहां पर रहकर आ गए, उसके बाद हिंसा बढ़ी, उनको तो पता ही नहीं चला कि ऐसी एक नहीं सैकड़ों भयावह घटनाएं हुई हैं। गृह मंत्री ने कॉल पार्टी मीटिंग बुलाई थी, उसमें मणिपुर के खुद के मुख्यमंत्री को बुलाना जरूरी नहीं समझा। गृह मंत्री तो पहले यह जवाब दे कि आपके सांसद, आपका विधायक मणिपुर का कह रहा है कि यह राज्य प्रायोजित हिंसा है, इसके बारे में क्या जवाब है? गृह मंत्री से कोई क्यों बहस कर ले? आपका मामला है, ये देश का मामला है और देश के प्रधानमंत्री को इस पर बोलना पड़ेगा।
बीरेन्द्र सिंह कह रहे हैं कि हम इस्तीफा दे देंगे अगर शीर्ष नेतृत्व कहे तो।
एग्जैक्टली मैं यही पॉइंट कहना चाह रही हूं। बीरेन्द्र सिंह ने पहले इस्तीफा देने की पेशकश करी, नौटंकी हुई, ड्रामा हुआ, कैमरे पर उनका इस्तीफा फाड़ दिया गया, एक शब्द यहां से नहीं बोला जा रहा है। अब कह रहे हैं शीर्ष नेतृत्व का है, मतलब अभी तक शीर्ष नेतृत्व ने उनसे कहा ही नहीं है कि आप विफल हैं, आप इस्तीफा दे दीजिए। आपके विधायक ये कह रहे हैं कि आप प्रायोजित कर रहे हैं उस हिंसा को। असल में देखिए प्रज्ञा जी, ऐसा है ना कि जब 2002 में राज्य प्रायोजित हिंसा हुई थी और इस तरह की एथनिक क्लेंजिंग गुजरात में देखी गई थी, तब इस देश के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे। उन्होंने गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी जी को राजधर्म याद दिलाया था। आज मोदी जी किस मुंह से राजधर्म याद दिलाएंगे बीरेन्द्र सिंह को? मुझे इस बात का जवाब दे दीजिए अगर किसी के पास है तो। आज तो देश का ऐसा प्रधानमंत्री है जो हमसे लड़ते लड़ते, हमको कोसते कोसते इंडिया से लड़ाई पर उतर आया है। वो तो इंडिया, हमारे देश को एक टेरर ऑर्गेनाइजेशन इंडियन मुजाहिदीन और गुलामी की प्रतीक ईस्ट इंडिया कंपनी से कंपेयर कर रहा है। आज क्या आशा करी जाए इस प्रधानमंत्री से? नरेंद्र मोदी जी का डर दिखता है, लेकिन डर में ये कर जाइए आप,
तो सुप्रिया जी, विपक्ष विपक्ष ने मिलकर अपने गठबंधन का नाम इंडिया क्यों रख लिया है? अब तो इंडिया भी गाली खाने लगा है, बताइए। इंडिया को भी गाली खानी पड़ रही है। इंडियन मुजाहिदीन से तुलना कर दिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने।
और ये पूरा इंडिया देख रहा है। हमारे लिए ये लड़ाई बिल्कुल साफ है। हमारे लिए लड़ाई किसके लिए? इंडिया के लिए। हम इंडिया की आवाज के लिए लड़ रहे हैं, इंडिया के संविधान के लिए लड़ रहे हैं, इंडिया के लिए लड़ रहे हैं, इंडिया के युवाओं के लिए लड़ रहे हैं, इंडिया की महिलाओं के लिए लड़ रहे हैं। तो इस, इस लड़ाई का नाम और क्या हो सकता है? ये तो इंडिया की लड़ाई है। असल में मोदी जी जानते हैं कि इंडिया से तो कभी कोई जीत पाया ही नहीं है, इंडिया कभी हारता नहीं है, और नरेंद्र मोदी क्या उनकी सारी ताकत जुट जाए, इंडिया को हरा नहीं सकती। ये बौखलाहट है, ये घबराहट है। प्रधानमंत्री घबरा गए, पैरों के तले से जमीन खिसक गई है। लेकिन मैं प्रधानमंत्री को बड़ी छोटी अदनी सी होने के नाते एक बात कहना चाहती हूँ, आपको फर्क नहीं पड़ता ना, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इंडिया मणिपुर के साथ खड़ा है।
हम्म।
इंडिया पूरे देश का प्रेम और मोहब्बत मणिपुर तक पहुंचाएगा, हर एक आंसू को पोंछेगा और सुनिश्चित करेगा इंडिया कि वहां पर शांति और भाईचारा बहाल हो। इस देश का एक बेटा राहुल गांधी वहां है, इस देश का एक डिस्क्वालिफाइड एमपी मणिपुर जाकर दोनों समुदायों से मिलकर शांति की अपील कर सकता है, उनके आंसू पोंछ सकता है, उनको गले लगा सकता है।
आप मणिपुर की हम्म हम्म।
लेकिन इस देश के प्रधानमंत्री के पास कहां वक्त है? मतलब इस देश का प्रधानमंत्री,
सुप्रिया जी, आप आप मणिपुर की बात करती हैं, विपक्ष मणिपुर की बात करता है, कांग्रेस मणिपुर की बात करता है, मणिपुर के दर्द की बात करता है, मणिपुर के आंसू पोंछने की बात करता है, सरकार राजस्थान की बात करती है, छत्तीसगढ़ की बात करती है, हरियाणा की बात करती है।
मैं तो यही बोलना चाह रही हूं कि इस देश का प्रधानमंत्री अमेरिकी संसद में संबोधन करने के लिए मतलब कुलाचे मारता है, सारी भक्त मंडली पगला जाती है कि अरे भैया मोदी जी अमेरिकी संसद में, और अपनी संसद में बोलने के लिए मोदी जी भागे भागे फिर रहे हैं। कभी राजनाथ जी शील्ड बनते हैं, कभी अमित शाह शील्ड बनते हैं। अपनी संसद में बोलने से आप कतराते हैं और अमेरिका की संसद में बोलने के लिए आप आतुर है। ये कौन सा, ये कौन सा राजधर्म है, ये क्या राष्ट्रभक्ति है? अब आपने जो सवाल पूछा राजस्थान और छत्तीसगढ़ का नाम लेने का, मैं आपसे एक बात पूछना चाहती हूँ और मैं आपको एक बात कहना चाहती हूँ।
जी।
इस देश ने तो निर्भया भी देखा था ना 2012 में, इस देश की आत्मा झकझोर कर रख दी थी उस कांड ने। हम सबने सोचा था कि पांच दरिंदे एक अकेली लड़की के साथ ये हैवानियत कैसे कर सकते हैं। तब मीडिया सड़कों पे उतरा, लोग सड़कों पे उतरे, सरकार से सवाल हुए और सरकार ने, इस देश के प्रधानमंत्री ने राष्ट्र को संबोधित किया और कहा आपका गुस्सा, आपका दर्द जायज है, तीन बच्चियों का पिता हूं मैं, आपका गुस्सा समझता हूं, निर्भया और उसके परिवार के लिए प्रार्थना कीजिए। उन्होंने शांति की अपील करी। सोनिया जी यूपीए की अध्यक्ष और मनमोहन सिंह जी परिवार से लगातार टच में रहे, इलाज के लिए सिंगापुर भेजा। जब दुर्भाग्यवश मौत हो गई तो वो टारमैक पे खड़े रहे, डेढ़ ढाई बजे रात को, जिससे कि एक बेटी का सम्मान हो, आधी आबादी का सम्मान हो। आज ये सरकार मणिपुर का भयावह वीडियो आने पे तेरा बलात्कारी वर्सेस मेरा बलात्कारी करती है। राजस्थान, छत्तीसगढ़, बिहार, बंगाल, जहां जहां का आप नाम लेते हैं, आप हर जगह चर्चा कीजिए, लेकिन एक बात का जवाब दीजिए, क्या वहां पर अठहत्तर दिन से हिंसा हो रही है? क्या वहां पर मुख्यमंत्री कहता है एक नहीं सैकड़ों घटनाएं हुई है? क्या वहां पर सत्तारूढ़ दल का विधायक और सांसद कहता है यह राज्य प्रायोजित हिंसा है? क्या वहां पर कानून व्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त हो चुकी है? क्या वहां के राज्यपाल कह रहे हैं कि पूरी तरह से खत्म हो चुका है सब कुछ? मैंने ऊपर बता दिया है ये त्रासदी अमानवीय है। वहां पर ऐसा कुछ नहीं है, वहां पर कायदे और कानून चलते हैं, कानून अपना काम करता है। कहीं पर भी अपराध हो वो अक्षम्य है, लेकिन कानून और सरकार क्या करती है ये बड़ी बात है। मणिपुर में पूरी तरह से ध्वस्त है और आप मणिपुर और बाकी जगहों का एक स्वर में नाम लीजिएगा, ये दिखाता है आपकी बेहयाई, ये दिखाता है आपका डर।
सुप्रिया जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तो बहुत बोलते हैं, बहुत बातें करते हैं, लेकिन मणिपुर पर क्यों नहीं बोल रहे हैं संसद में?
हम्म।
क्या बात है, किस बात का डर है? आप लोगों ने बहुत डरा कर रखा है प्रधानमंत्री को, काहे के लिए डर रहे हैं कि विपक्ष ऐसा क्या कर देगा?
प्रधानमंत्री
क्या कारण है पीछे इसके कि वो कुछ बोल नहीं रहे मणिपुर पर?
प्रधानमंत्री इंडिया से डर गए, प्रधानमंत्री इस देश से डर गए, लेकिन ये डर अच्छा है, ये खौफ अच्छा है। प्रधानमंत्री डर गए हैं कि जिन लोगों को साढ़े नौ साल से जुमले पर जुमले दे रहे थे, आज वो लोग पूछ रहे हैं जुमले बंद कीजिए, काम की बात कीजिए, हमारे रोजगार की बात कीजिए, महंगाई की बात कीजिए। ये जो अमानवीयता हो रही है मणिपुर में, आपकी नाक के नीचे, आपकी तो डबल इंजन की सरकार थी, क्या हो गया डबल इंजन की सरकार को? कैसे ये अमानवीयता होने दी? तीन महीने से यह अमानवीयता होती रही और इस देश का प्रधानमंत्री अमेरिका, फ्रांस, खाड़ी, इजिप्ट घूमता रहा, वहां मेडल लगाता रहा, वहां भाषण देता रहा, वहां संगीत बचाता रहा। आज भी जब मणिपुर जल रहा है, जब वहां के वीडियो आ रहे हैं, तो भाजपा का मणिपुर प्रभारी उड़ीसा में झूले झूल रहा है। एनसीडब्ल्यू कंप्लेन पर बैठा रहा अड़तीस दिन, वहां की सदस्यता रील बना रही है नाच नाच के। प्रधानमंत्री मुकेश के गाने सुन रहे हैं, तो नीरो तो आज भी बांसुरी बजा रहा है। सच से, सच से हर कायर डरता है और इसीलिए प्रधानमंत्री डर रहे हैं, क्योंकि जब देश के सामने आएंगे तो जुमले नहीं, विपक्ष उनको नाको चने चबवाएगा।
ब्रिटेन में चर्चा हो रही है मणिपुर की, लेकिन हमारे देश हम्म
यूरोपियन पार्लियामेंट में हो रही है, ब्रिटेन में होगी, अमेरिका में होगी, फ्रांस, हर जगह होगी, हमारे सदन में चर्चा नहीं होगी। और यही तो सांसद कह रहे हैं कि विदेशी संसदों में हमारी चर्चा हो सकती है और हम अपने मुद्दे पर चर्चा नहीं करेंगे, ये कैसे हो सकता है?
हम्म जी, आपको क्या लगता है कि प्रधानमंत्री कुछ बोल नहीं रहे हैं, किस तरीके से उनको बुलवाया जा सकता है? इस बात की गारंटी है कि अविश्वास प्रस्ताव के बाद अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जरूर बोलेंगे?
ये संसद का नियम है, ये मान्यता है, ये एक संसद की प्रणाली है कि अगर अविश्वास प्रस्ताव आता है तो उस पर नेता सदन जो कि प्रधानमंत्री है उनको बोलना पड़ता है।
हम्म।
प्रधानमंत्री इस बीच अमित शाह को बना दे प्रधानमंत्री तो मुझे नहीं पता, लेकिन प्रधानमंत्री को तो बोलना ही पड़ेगा ना।
हम्म।
अविश्वास प्रस्ताव तो उनकी सरकार के खिलाफ आया है। अब देखिए लोकसभा कब टाइम देता है इस पर, कब चर्चा शुरू होती है, प्रधानमंत्री क्या बोल, ये सबको पता है कि प्रधानमंत्री आके वहां पे नौटंकी करेंगे, ये सबको पता है प्रधानमंत्री आके वहां जुमले बोलेंगे, झूठ बोलेंगे। अडानी पर भी तो दो घंटा चालीस मिनट बोले थे ना साहब दोनों सदनों में, और उसमें से एक शब्द अडानी का नहीं बोल पाए थे, गला सूख रहा था, पानी पीते जा रहे थे। लेकिन मोदी जी को मैं दो बातें, लेकिन लेकिन देश ने समझ लिया था कि इस देश का प्रधानमंत्री अडानी पर नहीं बोल पाया, तो अब प्रधानमंत्री मणिपुर पर क्या बोलते हैं और नेहरू तक कैसे पहुंचते हैं ये भी देश देखेगा।
इसीलिए मैंने आपसे ये सवाल पूछा, इसीलिए मैंने आपसे ये सवाल पूछा।
लेकिन मैं प्रधानमंत्री को थोड़ा ढांढस बनाना चाहती हूँ, थोड़ा विश्वास दिलाना चाहती हूँ, जिससे आप सबसे ज्यादा डरते हैं, जिससे आपकी रूह कांप जाती है, वो राहुल गांधी सदन में नहीं है अभी।
हम्म। हम्म।
आपने षड्यंत्र रच के उनको सदन के बाहर कर दिया, ये अलग बात है कि वो सदन के बाहर भी आपकी नींद उड़ा के उन्होंने रखी हुई है। वो राहुल गांधी सदन में नहीं है, वक्त पड़े, टाइम जरूरत हो तो टेलीप्रॉम्प्टर भी लगवा लीजिए, लेकिन बोलिए जरूर, बोलना तो आपको पड़ेगा।
देश में नहीं बज रहा है तो क्या हुआ सुप्रिया जी, विदेशों में तो डंका बज ही रहा है। हमारे प्रधानमंत्री जी काफी घबरा गए हैं इस समय, इंडिया से लग रहा है।
इंडिया से घबरा गए हैं, लेकिन बाकी देशों में जाके बड़े खुश होते हैं। आपको, आपने कभी ये नोटिस किया है कि प्रधानमंत्री की जो हंसी है, जो स्वच्छंद रूप से खुश होते हैं, विदेश जाके कितना खुश होते हैं? विदेश जाते हैं हर व्यक्ति को गले लगाने लगते हैं। हिंदुस्तान में मैंने उनको कभी गडकरी जी और राजनाथ जी और अमित शाह को ऐसे गलबैया करते नहीं देखा, कभी नहीं देखा। पहली बार गले लगाते देखा, वो भी राहुल गांधी ने मजबूर कर दिया कि थोड़े मानवीय दिखिए, तो चिराग पासवान।
हम्म।
लेकिन मैं एक बात और कहना चाहती हूँ, प्रधानमंत्री अगर घबराए नहीं होते तो इंडिया के सामने अपने 38 लोगों का कुनबा नहीं बनाते। उस 38 लोगों में 9 पार्टियां नॉर्थ ईस्ट की हैं, वो 9 पार्टियां आपके साथ खड़ी रहेंगी, आपका विरोध करेंगी या वॉकआउट करेंगी, ये आपकी असलियत दिखाएगा।
योगी हम्म, योगी आदित्यनाथ ने भी इंडिया नाम पर काफी सवाल उठाए हैं। I dot N dot पूरे इंडिया को दिखाया है उन्होंने, बीच में डॉट्स लगाए हैं, स्पेस है।
एक एक हमारी एक हमारी तरफ कथन है, सूप तो सूप बोले छलनी जामे बहत्तर छेद। जिस व्यक्ति की पहचान ही नाम बदलने से बनी हुई है, खुद का तो छोड़ दीजिए, कभी इलाहाबाद का, कभी फैजाबाद का, कभी कहीं का, जो सिर्फ अलीगढ़ का, जो सिर्फ नाम बदलते रहते हैं, जिनका प्रशासन नाम ही बदलने के लिए मशहूर है, वो बोल रहे हैं नाम पर।
हम्म।
अरे भैया, एक सेइंग है शेक्सपियर की, एट टू ब्रूटस, तो एट टू मोदी जी, योगी जी आप बोलिएगा, आप नाम बदलने की राजनीति पर बोलिएगा। शर्म कीजिए, मोदी जी इंडिया के खिलाफ खड़े हैं, लेकिन आज भाजपा का हर मुख्यमंत्री, भाजपा के मंत्री, ट्रोल आर्मी सब इंडिया की खिलाफत कर रहे हैं। ये असली एंटी इंडियन गैंग है। एक इंडिया नाम हमने रखा और सारा एंटी नेशनल एंटी इंडियन पर्दाफाश हो गया उन सबका।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया सुप्रिया जी समय देने के लिए।
Thank you, thanks very much.
धन्यवाद जी, धन्यवाद।
Thank you.